गंगा पुल को पार करके हम लोग सुल्तानगंज होते हुए बाबा बैद्यनाथ धाम जा रहे हैं और बैद्यनाथ जान, धाम जाने के क्रम में यहाँ देखिए कितनी विशाल गंगा नदी है, जिस पर राजेंद्र पुल जिसे हम पार कर रहे हैं और कितना ही मनोरम दृश्य है। इस दृश्य को देखकर ही लगता है अलौकिकता अपने आप में भरपूर है। गंगा नदी हमारी सबसे बड़ी और सबसे पवित्र नदी है। ये पूरे भारतवर्ष में भारत को पूरब से पश्चिम और उत्तर, यानी ये उत्तर होते हुए, भारत के उत्तर के राज्य होते हुए पूरब में बहती है और इस प्रकार ये आधे भारत को जल देती है। ये गंगा नदी बिहार में भी है और हम लोग राजेंद्र पुल से इस गंगा नदी के अनुपम दृश्य को देख रहे हैं। कितना ही सुंदर नज़ारा है, देखिए। सुंदर सी गंगा को पार कर हम जाएँगे बाबा के धाम, बाबा भोलेनाथ के धाम, और हम पहुँचेंगे बाबा भोलेनाथ की धरती पर। ये गंगा इसका परिप्रेक्ष्य उदाहरण है। ये गंगा नदी कहते हैं कि मान्यता है कि गंगा नदी का मुख्य स्रोत भगवान शिव के सिर पे है। तो जहाँ जहाँ भगवान शिव का वास है, गंगा नदी वहीं पर है। अविरल कल कल बहती गंगा नदी देखने में मनोहारी गंगा नदी हमारी परंपरा को जोड़े। कितनी खूबसूरत गंगा नदी, विराट, ये हमारे लिए एक जल स्रोत है मीठे जल की। और ये गंगा नदी न जाने कितने लोगों को जीवन दे रही है। आज इस गंगा नदी को पार करने का मुझे अवसर मिला। यहाँ हम देख पा रहे हैं कि गंगा नदी पर काम हो रहा है पुल का निर्माण करने के लिए। छोटे छोटे जहाज नुमा आकृति के टूल्स यंत्र को भी लगाया गया है और इनके द्वारा भी कार्य किया जा रहा है। बिहार में अभी बहुत प्रगति हो रही है, हर क्षेत्र में कार्य हो रहा है। तो यहाँ एक छोटा सा दृश्य मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। और देखिए ये राजेंद्र पुल भारत का सबसे बड़ा पुल है और इसका निर्माण इसी जगह हुआ है। तो चलते हैं, अब आगे बढ़ते हैं और हम आ जाते हैं यहाँ मंदिर पर। भोलेनाथ की मंदिर पे आ गए हम। बाबा धाम में भोलेनाथ के मुख्य द्वार से हम भीतर जा रहे हैं। बाबा नगरी में पूजा करने का विधान यूँ तो आदिकाल से है और यहाँ हर हमेशा श्रद्धालुओं की भीड़ लगी रहती है। बाबा भोलेनाथ, जिसे यहाँ पर आदि मान्यता है कि इसका यहाँ पर प्रतिस्थापन करने का श्रेय जाता है भगवान नारायण को, और ये जगह पर रावण के द्वारा भगवान शिव की आराधना करके उनको लाने के क्रम में यहाँ पर उपस्थित, यहाँ पे रख दिया गया था। और उसके बाद मान्यता है कि भगवान शिव यहीं पे विराजमान है और इस स्थान पर जाकर लोग अपने लिए लंबी आयु, अपने परिवार के लिए दीर्घ आयु, सौभाग्य, सुख समृद्धि की कामना कर जाते हैं। सामने ही शिवगंगा है। मान्यता है कि शिवगंगा में गंगा नदी का पानी आता है। बड़े बड़े कुंडों से रिस कर यहाँ पानी आने का प्रचलन है और यहाँ की मान्यता है कि जो भी कोई बाबा धाम आता है शिव गंगा में अवश्य ही डुबकी लगाता है। शिव गंगा में उसके सारे पाप धुलते हैं, कर्मों की शुद्धि होती है। जीवन में मोक्ष प्राप्त करने के लिए ये एक स्थान है जहाँ लोग आकर अपने जीवन को अच्छा बनाते हैं। बड़े सौभाग्य की बात है कि इसको देखने का, इससे मिलने का मुझे अनुपम अवसर प्राप्त हुआ। मैं मेरी पुत्री के साथ, मेरे परिवारजनों, बहनों, भाभी, भाइयों के साथ यहाँ गई। देखिए कितना सुंदर नज़ारा है। फूल की टोकरी लेकर बच्चे यहाँ खड़े हैं कि ईश्वर की पूजा करेंगे, महादेव की पूजा करेंगे। उनके पसंदीदा पुष्प हैं यहाँ। मैं भी हूँ यहाँ पे कतार में खड़ी अपनी बेटी, अपनी पुत्री बहन के साथ। बाबा धाम का ये मनोरम मंदिर है। ये मनोहरम मंदिर का बाहर का दृश्य है। यहाँ हम सभी खड़े होकर किस प्रकार पूजा या अर्चना किए, यहाँ आपको हम दिखा रहे हैं। यहाँ जब आप जाएँगे इसी प्रकार के बाजार आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ से ही आपको सहायता करने के लिए पुजारी भी मिलेंगे और फिर आपको वो बताएँगे किस प्रकार से आप पूजा याचना करें जिससे आपका कार्य सफल होगा। अब ये मंदिर में दो दिवसीय जलाभिषेक का कार्यक्रम मेरा था। आज कितने करीब से बाबा को जल देकर पूजा करने का अवसर प्राप्त हुआ, ये अपने में एक बहुत बड़ी बात है। बाबा मेरी हर मनोकामना पूर्ण करे, सभी को सुख समृद्धि दे, आयु दे और दीर्घायु प्रदान करे। यही बाबा से मेरी इच्छा मनोकामना है। और इस मंदिर में भीड़ बहुत होता है। ये पुराने आदिकाल के दरवाजे, ये मंदिर, शिलालेख देखने में अपने में ही अद्भुत है, अतुलनीय है, जिनका वर्णन हम नहीं कर सकते हैं। जब आप यहाँ जाते हैं तब आपको यहाँ की एक सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। तो ये बाबा धाम का पुण्यस्थली है। यहाँ जाकर हम कोई भी मनता विनती करते हैं तो वो पूरी ज़रूर होती है। मेरे घर के बच्चे यहाँ पर खड़े हैं बाबा धाम मंदिर के बाहर और देख लीजिए कितना मनोरम दृश्य है, कितना आनंदमयी दृश्य है। ज़रूर बाबा धाम में जाइए, पूजा अर्चना कीजिए। देखिए ये वही मंदिर है जहाँ से बाबा धाम के पवित्र पवित्र तार को, पवित्र धागे को, रेशे को माँ पार्वती के मंदिर तक जोड़ा जाता है। ये महावीर जी का मंदिर है और इस तरह से यहाँ बाजार लगी है। सावन के मेले में यहाँ बहुत धूमधाम से पूजा करने के लिए बहुत ज़्यादा भीड़ भी आती है। अब ये बाहर जाने का रास्ता है, तो देख लिए ना कितना छोटा समय में मैंने आपको बाबा धाम के मंदिर की पूजा अर्चना करा दी। ये बाहर जाते समय आप देखिए कितना सुंदर गली का द्वार है, फाटक, बाहर निकलेंगे और फिर बाहर चले जाएंगे। भीतर गए, पूजा किए, पूजा अर्चना कर अब बाहर की तरफ प्रस्थान करेंगे। यहाँ छोटा-छोटा बाजार है और यहाँ आपको पेड़े की दुकानें मिल जाएंगी, मिठाई की दुकानें मिल जाएंगी, स्त्रियों के श्रृंगार के फूलों की दुकानें यहाँ आपको सजी मिलेंगी। तो देखिए देवघर का अद्भुत नज़ारा। अब चलते हैं बासुकीनाथ। ये बासुकीनाथ देवघर से 46 किलोमीटर दूर पर स्थित है। यहाँ पर भी पौराणिक मान्यता है कि बाबा धाम जाना तभी सफल होता है जब हम बासुकीनाथ में आके जल चढ़ाते हैं। इसकी भी कहानी बहुत बड़ी है। यहाँ पर महादेव विराजमान हैं बासुकी के साथ। यहाँ पे भगवान महादेव ने वासुकी के लिए आशीर्वाद देकर उनका अवतरण करने के लिए बासुकीनाथ में महादेव लिंग रूप में स्थापित हुए थे। ये वही मंदिर है। यहाँ भी देवघर के मंदिर की भांति ही पूजा याचना होती है और शिव जी यहाँ पर पूरे परिवार के साथ निवास करते हैं। मेरे पास भी शिव जी हैं, मैं मेरी पुत्री के साथ यहाँ खड़ी हूँ बाबा बासुकीनाथ में। ये कितना सुंदर नज़ारा है बासुकीनाथ जाते समय त्रिकुट पर्वत का। जब भी आपको मौका मिले बाबा धाम जाने का तो जेसीडी जंक्शन से चले जाएं, वहीं से आपके दो दिन की यात्रा में आप बाबा धाम भी घूम लेंगे और बासुकीनाथ भी घूम लेंगे और समय मिले तो त्रिकुट पर्वत पर भी चले जाएंगे। कितना खूबसूरत त्रिकुट पर्वत है, ये भी अपने में काफ़ी मनोरम है। यहाँ ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ हैं, यहाँ अवश्य जाएं, घूमें, आशीर्वाद।